उत्तरपदेश के मुख्यमंत्री और बिजेपी के फायर वैर नेता योगी अधितनात पांच साल से अपने परिवार से नहीं मिले लेकिन अब वो पल जल्द आने वाला है जब बुड़ी मा का अपने बेटे को आँख बर देखने का वर्टो का इंतजार खत्म होगा वो मा जिसकी आँखें आज भी घर की दहलीज पर लगी रहती हैं कि सायद उसका बेटा अपनी मा को आकर गले लगा ले लेकिन एक मा का इंतजार तीन माई को खत्म होने जा रहा है तीन माई को परिवार से मिलने जा रहे हैं योगी यमकेसवर में पंचूर गाउं में योगी का परिवार रहता है दूसरी बार सियम बनने के बाद तहली बार परिवार से मिलने जाएंगे योगी योगी अदितनात की बहन सती देवी ने भी पहले अपील की थी और कहा था कि मां से आकर एक बार मुलाकात कर लें वो काफी बुड़ी हो चुकी हैं पिता के निदन पर भी आप नहीं आये थे योगी की बहन पहले भी अपने भाई को याद करके भावुक हो पड़ी थी उस वक्त योगी कुरोना पर कैबिनेट की मीटिंग ले रहे थे लेकिन जैसे ही उन्हें ये खबर मिली तो योगी अदितनात भावुक हो उठे लेकिन यूपी की 25 करोण की जनता के परती अपना करतव विकाद सर्वो पर ही रखते हुए बैठक जारी रखी और एक टीवी पर दिये गए इंटर्विव में पिता को लेकर पूछे गए सवाल पर वो भावुक हो गए लेकिन सूचिए कि जिस बाप ने पाला पोसा जिस बाप ने उंगली पकड़ कर चलना सिखाया उस बाप को आगरी बार बेटा देख तक नहीं पाया उस तकलीफ का अंदाजा हम और आप नहीं लगा सकते हैं लेकिन ये लाल अपनी भावनाओ को आसगों को अंदर ही अंदर दबा कर पी गया जनसेवा में जुट गया लेकिन हाली में विदानसवा चुनाओ से ठीक पहले जब एक इंटर्वी के दारान योगी से परिवार से मिलने को लेकर सवाल पूछा गया तो योगी उस सुख हो उठे उन्होंने कहा कि 25 करण लोगों को ही मैंने अपना परिवार माना है उन्ही के सुख में सुखी उन्ही के दुख में दुखी मेरी बात नहीं हुई है लेकिन मैं चुनाओ के बाद जाने का प्रयास करूँगा मा से मिलने को लेकर योगी कहते मेरी बात चीत नहीं हुई लेकिन मैं चुनाओ के बाद जाऊँगा मेरे पिता जी का दो साल पहले देहान्त हुआ था, दुखद निधन हुआ था मैं तब से भय के मारे और संकोच के मारे भी बात नहीं कर पाया लेकिन हाँ मेरी इच्छा है कि अपने मा के दर्सन करना चाहूँगा जो कुछ भी ही उनकी करपा से हूँ आपको बता दें कि इससे पहले फरवरी 2017 में आखरी बार योगी अधितनात अपने परिवार से मिले थे साल 2024 में अजय सिंग वीष्ट अधितनात योगी बन गए थे माता पिता से बिच्छा लेने के लिए वो पंचूर गाउं भी गए उन्हें रोकने के लिए परिवार ने लाखो कोशिसे की लेकिन वे नहीं मने योगी अधितनात की मा को जब पहली बार उनके पिता आनन सिंग बीष्ट ने सरन्यासी बने की जानकारी दी तो उन्हें यकीन नहीं हुआ योगी की माने बेटे को मनाने के लिए गोरकपुर के लिए ट्रेन पकड़ी वहाँ उन्होंने योगी को मनाने का प्रयास भी किया लेकिन तब योगी अधितनात ने कहा था कि मैं छोटे परिवार से अब बड़े परिवार का सद्द से बन गया हूँ लेकिन दोस्तों अब एक माँ अपने बेटे को जी बर कर देख पाएगी इस कबर में फिलाल इतना ही तब तक के लिए दीजे मुझे इजाज़त नमस्कार झाल